यार इस वीडियो में हम करने वाले हैं Ruby के तीन क्वेश्चंस जो कि बेस्ड होंगे यार पुट्स, प्रिंट्स और गेट के बेसिस पे जो हम अपने पिछले वीडियो में कवर कर चुके हैं। यार क्वेश्चंस का प्रैक्टिस करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है यार, अगर आप प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीख रहे हो तो सिर्फ कॉन्सेप्ट सीख लेने से कोई फ़ायदा नहीं होने वाला, ठीक है। कोई बात नहीं, हम अभी शुरू करते हैं। यार उससे पहले मैं थोड़ा सा अपने बारे में बता दूं। यार मेरा नाम विकास सिंह है, बाय प्रोफेशन मैं एक वेब डेवलपर हूँ, राइट। और यार अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार प्लीज़ कर लो, ताकि आप जो भी मैं जो भी मैं आगे कंटेंट डालूँ वो सारा का सारा आपको बहुत झट से मिल जाए, ठीक है। तो शुरू करते हैं अपने पहले क्वेश्चन के साथ। पहले क्वेश्चन में हमारा क्या है कि यार अगर मैं क्वेश्चन दिखाऊँ भाई, तो क्वेश्चन है हमारा ये, ठीक, कि यार अपने को एक मेथड क्रिएट करना है, तो create a method to print hello user name, ठीक है। अपने को एक मेथड क्रिएट करना है जिसमें हम क्या करें, इसका हम क्या कर सकते हैं यार, हम उस मेथड से आ, प्रिंट करा सकते हैं अपने यूज़र नेम को, ठीक है। और यूज़र नेम जो हमारा आएगा उसमें जो हमारा first name होगा और जो हमारा last name होगा, ठीक, यार ये दोनों ही यूज़र के इनपुट से आने चाहिए, ठीक है। तो ये हमारा क्वेश्चन है। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले इस क्वेश्चन को यहाँ से उठा के हम अपने पहले क्वेश्चन के तौर पे यहाँ रख लेते हैं और इसको कर देते हैं फ़िलहाल के लिए कमेंट, ठीक। और फिर हम अपना शुरू करते हैं अपने पहले क्वेश्चन की ओर, ठीक है। तो हमारा पहला क्वेश्चन बोल रहा है, बोल ये रहा है कि यार अपने को हेलो यूज़र नेम प्रिंट कराना और यूज़र नेम किससे कंसिस्ट होगा, यार यूज़र नेम में दो नेम्स आएंगे, first name और last name, ठीक है। तो सबसे पहले तो एक काम कर लेते हैं, अपन यूज़र नेम में first name और last name ले लेते हैं। तो मैंने लिखा कि भैया यूज़र नेम, ठीक है, और यूज़र नेम में आना चाहिए भाई first name, ठीक है, ऊपर से कॉपी कर लेते हैं first name, ठीक है, और प्लस last name, ठीक। तो ये यूज़र नेम किससे बनेगा, ये first name और last name से बन रहा है, राइट यार। मगर अभी यूज़र नेम और जो मेरा ये क्या बोलते हैं last name है first name है, ये दोनों ही दोनों को गेट मेथड से लेना है, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ यार, मैं लिखता हूँ भाई पुट्स, नहीं पुट्स नहीं, मैं लिखता हूँ प्रिंट, है ना। अब प्रिंट और पुट्स में क्या अंतर है भाई, मैं पिछले वीडियो में से कवर कर चुका हूँ, तो आप वहाँ से जाके देख सकते हो, ठीक। तो मैंने बोला कि भाई please enter your first name, F I R S T first name, right. मैंने बोला कि भैया अपना first name एंटर करो, और फिर मैंने दोबारा से प्रिंट किया, मैंने बोला भैया एंटर your last name, ठीक है, last name, ठीक। और मेरे को यहाँ से जो भी वैल्यू आएगी, ठीक है, तो मैं उसको स्टोर कराना चाहता हूँ भाई first name के अंदर, ठीक है। तो मैंने यहाँ लिख दिया first name, और first name में जो भी अब यहाँ से वैल्यू आएगी वो इसके अंदर स्टोर हो जाएगी, और इसको मैंने करने के लिए यूज़ किया गेट को। सेम उसी तरीके से यार मेरे को अपना last name को प्रिंट कराना है, तो ठीक है, last name में वैल्यू लेनी है, तो यहाँ इस last name के बाद जो भी वैल्यू आएगी वो हमारी आ जाएगी यहाँ इस last name के अंदर, ठीक है। G E T S gets लिखते हैं, और फिर इसको अपने इस ब्रैकेट से आ, क्या बोलते हैं इसको, पैरेंथेसिस बोलते हैं, राइट। तो पैरेंथेसिस से हम इस तरीके से इसको कर सकते हैं, ठीक। और फाइनली जो भी हमें यूज़र नेम होगा हम इसको बेसिकली क्या करना है, प्रिंट कराना है, राइट। प्रिंट करनी कराएंगे हम, बेसिकली पुट्स कराएंगे, ठीक है। तो पुट्स मेरे को क्या करना है यार, फाइनल जो मेरा यूज़र नेम बना है मैं इसको पुट्स कराना चाहता हूँ, ठीक है यार। मगर यहाँ जैसा कि आप जानते हो कि यहाँ एक दिक्कत होगी, वो दिक्कत क्या होगी यार, वो दिक्कत ये होगी कि यहाँ जो बनेगा वो कुछ दोनों साथ में जुड़ जाएंगे, ठीक है। तो मैं नहीं चाहता कि यार दोनों साथ में जुड़े, तो इस तरीके से मैं इस सिंटैक्स का यूज़ करूँगा और अब जो मेरा यहाँ यूज़र नेम प्रिंट होना चाहिए वो यहाँ आ जाना चाहिए, ठीक है। तो चलो यार अपने प्रोग्राम को टर्मिनल में चलते हैं और रन करते हैं। इसको रन करने के लिए मेरे को लिखना पड़ेगा Ruby और हमारी जो ये प्रोग्राम फाइल है इसका ट्यूटोरियल डॉट आर बी है, ठीक है। तो मेरे को ये लिखना पड़ेगा tutorial T U T O R L tutorial dot R B T U T O R I R I L right, ठीक है। तो अगर आप देखोगे तो यहाँ सिंटैक्स एरर आ रहा है और सिंटैक्स एरर आर आ क्या रहा है यार, सबसे पहले जो मैंने आपको लाइन लिखी थी थ्री क्वेश्चंस जो हम इसके अंदर करने वाले उसको मैंने कमेंट नहीं किया था, ठीक है। कमेंट करके हम इसको सेव कर देता हूँ, फिर अपन दोबारा से जाते हैं अपने टर्मिनल पे और रन करते हैं Ruby डॉट ट्यूटोरियल। तो यार हमारे पास आ गया एंटर your first name, मैंने लिख दिया चलो यार मेरा first name मेंटर है, राइट, और मेरा last name है विकास, ठीक। तो जो मेरा नेम प्रिंट हो गया वो क्या हो गया, मेंटर विकास। अब अगर आप ये देखोगे तो मेंटर विकास हमारे सेम लाइन में प्रिंट नहीं हुआ, एक के बाद दूसरे लाइन में प्रिंट हुआ है, ठीक है। ऐसा क्यों हुआ यार? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि मैंने यहाँ प्लस साइन का यूज़ किया। ऐसा क्या? अच्छा, हम जरा इसको एक एक्सपेरिमेंट करके देखते हैं कि ऐसा आ, ऐसा होता ऐसा हो सकता है कि नहीं, ऐसा प्रिंट हो सकता है कि नहीं, ठीक। तो अगर आप देखोगे तो अभी भी जो मेरा अब मेरा सिंटैक्स एरर आ रहा है, इसका मतलब क्या है कि ये प्लस तो लगना ही लगना है, ठीक है। मगर अभी मैं आपको बताऊंगा, बट इस वीडियो में नहीं बताऊंगा, ठीक है। तो इस वीडियो में आपको क्यों नहीं बता सकता यार, इस वीडियो में इसलिए नहीं बता सकता क्योंकि इस वीडियो में हमने एक अभी चॉम्प का जो कॉन्सेप्ट है उसको अभी नहीं पढ़ा, ठीक है। तो चॉम्प के कॉन्सेप्ट को मैं जब आपको पढ़ाऊँगा तो उसमें आपको ये समझाऊँगा कि जब भी हम गेट्स से किसी तरीके का वैल्यू लेते हैं, ठीक है, तो उसके वो जो भी वैल्यू होती है उसके आगे फाइनली जो भी वैल्यू स्टोर होती है उसके आगे एक स्लैश एन करके एक लग जाता है अपने आप, ठीक है। तो स्लैश एन क्या करता है यार, स्लैश एन बेसिकली ये करता है कि हमारे नेक्स्ट लाइन में शिफ्ट कर देता है, ठीक है। अगला जो भी प्रिंट होगा वो अपने नेक्स्ट लाइन में प्रिंट होगा, ठीक। तो उसी की वजह से ये बेसिकली जो अपना सेकंड नेम है वो अपना नेक्स्ट लाइन में प्रिंट हो रहा है, ठीक है। तो last name जो हमारा है वो हमारा लास्ट नेक्स्ट लाइन में प्रिंट हो रहा है, ठीक। तो इसको ख़त्म करने के लिए बेसिकली हम चॉम का यूज़ करते हैं, ठीक। तो फॉर एग्जांपल यार अगर मैं इसको यहाँ यहाँ आपको यूज़ करके दिखा दूँ बस, बाकी तो मैं आपको समझा दूंगा बाद में। C H O M P C H O M P right. अगर मैं इसको चॉम का यहाँ यूज़ कर लूँ तो तब आप अगर देखोगे यार अब शायद ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। इसको प्रिंट करते हैं, मैंने first name डाला, फिर प्रिंट करते हैं last name डाला और मैंने एंटर किया, तो आप देखोगे यार दोनों ही सेम लाइन में हमारे आ चुके हैं, ठीक है। तो यार चॉम्प को बहुत तरीक़ों से यूज़ किया जाता है, तो इस चॉम्प के यूज़ को हम बाद में देखेंगे, बट फाइनली यार आपने देख लिया कि अगर मेरे को उस चीज़ को सही करना था तो हम कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो यार इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना यार, लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कर देना, ठीक है। यार तब तक के लिए have a nice day and good bye.